लेयर्ड मठ्री बनानी के लिए मैंने हाफ केजी मैदा ली हुई है इसमें थोड़ा सा हाँ अजवाइन डाल देते हैं थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमग डाल देंगे 1 फूर्थ कप देशी गी डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखिए हमारा मोयन बहुत ही पर्फेक्ट बन करके तैयार होगा है इस तरीके से लड़ू बन रहे हैं इसका मतलब है कि हमारा मन अच्छी तरीके से लग गया है अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करते मैं देको बूद लेते हैं हमारा बन करते हैं तैयार हो गया चरिए अम इसको कम से कम 20 मिनट के लिए रेश्ट करने के लिए रख देते हैं जिसे हमारा जोड़ वह अच्छी तरीके से सेट हो चकाई है मैंने जो पेष्ट तयार किया है अब हम इस तरीके से स्प्रेड कर देंगे मैंने घी और मेहदे का एक पेष्ट तयार कर लिया है वह हम इसमें स्प्रेड कर देंगे मैंने पेष्ट को चार तरफ से इसको स्प्रेड कर लिया है अम इसको टाइटली रोल करेंगे नायफ की सेतर से कट कर देंगे चोटी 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 लोईयां तैयार कर लेंगे चोटी सुछान पुड़ियां कर लेंगे चलिए आव हम पूड़ी बना लेते आं मठ्री के लिए और हम इसमें लगाएंगे देसी घी और जिस उंगली से मैंने देसी घी लगाया है इसके साथ वाली उंगली से हम इस तरीके से ट्रेस करेंगे जिससे हमारी जो उंगली वाली घी या वो उस पर एफ्लेक्टर नहों हलका से इसे ट्रेस कर देंगे और बेलं की साइटा से इसको देड लेंगे चलिए हम बन बाई बन करके इसको गरम वैल में डाल देते हैं अब अपनी मठ्री को लो फ्लेम पे ही डिफ्राई करेंगे जिससे मारी जो मठ्री है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन करके तैयार होंगी मठ्री में एक साइट से कलर आचुगा है चलिए हम इनको टर्न कर लेते हैं और दूसरी साइट भी कलर ले लेते हैं कि यह देखिए हमारी लेयर्ड वाली मठ्री में कलर बहुत अच्छा आ गया है चलिए हम इनको एक प्लेट में बाहर निकाल लेते हैं हो कि कि इस तरह से हम अपनीुमत्री सारी तयार कर लेंगे यह दिरी हमारी जो मठ्री बहुत टीयार रोई है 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 इस प्रकाल हमारी होली स्पेसल मल्ट़ी लेयर मठ्री बनकर की तयार है आप लोग इसका अपने अपने घर केजिभिमाच ज़रूर आ किommy thank you, happy cooking